हेलो my lovely friends, तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल handmade DIY studio में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे डीआईवाई जिनको मैंने बनाया है थोड़ा सा जुगाड़ और कुछ वेस्ट मटेरियल का यूज़ करके। फर्स्ट डीआईवाई के लिए मैं ये उर्ली ले रही हूँ जो कि नवरात्रि की पूजा के बाद से ही मेरे घर पर वेस्ट पड़ी थी। सबसे पहले मैं एक्रिलिक कलर्स का यूज़ करके उर्ली के सरफेस को पेंट कर ले रही हूँ। इसके बाद मैं उर्ली में वॉरली पेंटिंग कर रही हूँ। तो आप में से जिन लोगों को नहीं पता है उन्हें मैं बता दूँ, वॉरली पेंटिंग भारत की एक बहुत ही पुरानी कला है जो कि महाराष्ट्र की एक जनजाति वॉरली द्वारा बनाई जाती है। और वॉरली पेंटिंग करना काफ़ी इजी होता है, तो जो लोग पेंटिंग वगैरह में काफ़ी अच्छे नहीं हैं वो लोग भी इसे वो लोग भी इसे ईज़िली बना सकते हैं। वॉरली पेंटिंग्स के चित्रों में अधिकतर आपको डांस करती हुई औरतों का ग्रुप, फसल पैदावार, ऋतु, शादी, जन्मोत्सव आदि को ही दर्शाया जाता है। मुझे लगता है मैंने आप लोगों को कुछ ज़्यादा ही ज्ञान दे दिया, तो चलो अभी मैं अपनी बकबक बंद करती हूँ। और तो उर्ली को पेंट करने के बाद मैं ये तीन जूट रोप ले रही हूँ और इन तीनों को एक साथ में बांध लूँगी। और जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से मैंने उर्ली को हैंग कर लिया है। तो देखिए मैंने थोड़े से जुगाड़ और बहुत कम खर्चे में एक सुंदर सा हैंगिंग प्लांटर रेडी कर लिया है, जो मार्केट में सौ या दो सौ रुपये से कम का नहीं मिलने वाला है। सेकेंड डीआईवाई मैं इस कोकोनट सेल्स के साथ करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, कोकोनट सेल्स के अंदर के भाग को डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का यूज़ करके इसमें काफ़ी सारे मैंने ट्रायंगल बना लिए और बाद में गोल्डन कलर से ट्रायंगल्स के साइड भी मैंने पेंट कर लिए। इस वाले डीआईवाई को करने में ना मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा था क्योंकि इसको बनाना काफ़ी इजी था और ये देखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा था। अंदर की साइड मैंने इसको बहुत ज़्यादा कलरफुल कर दिया था, तो बाहर की साइड मैंने इसको केवल वाइट कलर से पेंट कर लिया है। इसके बाद मैं ये दो पुराने एलिफेंट ले रही हूँ जो मेरे पास काफ़ी टाइम से पड़े हुए थे और, और इनके ऊपर ही मैं इस कोकोनट सेल्स को स्टिक कर दूँगी। तो इस तरह से मैंने एक सुंदर सा ऑर्गेनाइज़र रेडी कर लिया है और इसमें मैं अपने झुमके, रिंग और ब्रेसलेट वगैरह ऑर्गेनाइज़ करूँगी। तो अगर आपको ये वाला डीआईवाई पसंद आया हो तो आप लोग भी बनाइए और हाँ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थर्ड डीआईवाई मैं नवरात्रि की पूजा के इस कलश में करने वाली हूँ।
तो सबसे पहले मैंने इस मटके के दोनों साइड पर दो होल बना लिए। इसके इसके बाद मैं मॉल्डेड क्ले ले रही हूँ और मॉल्डेड क्ले से एक क्यूट से मंकी का फेस बनाकर इस मटके के ऊपर हम स्टिक कर लेंगे। फेस की डिटेलिंग करने के लिए मैंने किन्हीं स्पेशल टूल्स का यूज़ नहीं किया है। मेरे पास जो चीज़ें अवेलेबल थी, मैंने उन्हीं से डिटेलिंग कर ली है। मंकी के फेस को कंप्लीट करने के बाद मैंने मटके के ऊपर के साइड को रेड कलर से पेंट कर लिया है और बाकी का जो नीचे का साइड था उसको ब्लैक कलर से पेंट किया है। और इस नॉटी बंदर के फेस को पेंट करने के लिए मैंने ब्लैक और येलो कलर का यूज़ किया है। और ये वाला जो डीआईवाई मैं कर रही हूँ ना, इस तरह का सेम प्रोडक्ट मैंने ऑनलाइन देखा था, बट वहाँ पर काफ़ी एक्सपेंसिव था तो तो फिर मुझे आइडिया आया कि इसे तो मैं खुद ईज़िली ही घर पर बना सकती हूँ। तो हाँ, कहाँ थी मैं? मैं ये बता रही थी कि मैंने मंकी के फेस को तो अच्छे से पेंट कर लिया है, उसकी आइज़ वगैरह भी बना ली है। मंकी को देसी लुक देने के लिए मैंने इसे एक गमछा भी पहना दिया है और गमछे की साइड में डिटेलिंग करने के लिए मैंने डिटेलिंग करने के लिए मैंने ब्लैक और ब्लू कलर का यूज़ किया है। साथ ही गमछे में मैंने छोटे छोटे से ऑरेंज कलर के फ्लावर भी बनाए हैं। इसके बाद मैंने मंकी के हाथ भी पेंट कर लिए और ब्लैक कलर का यूज़ करके थोड़ी सी हाथों में भी डिटेलिंग कर ली है। और इस तरह से मैंने अमेज़न पर बिकने वाला वो एक्सपेंसिव प्लांटर्स मैंने घर पर बना ली है। और, और जब कोई चीज़ खुद से बनाने की ट्राई करो और अच्छे से बन जाती है तो वो जो सेटिस्फेक्शन होती है वो तो अलग ही लेवल की होती है। और ये हमारा सेम टू सेम अमेज़न वाला मंकी प्लांटर रेडी हो गया है। आप लोगों को ये वाला डीआईवाई कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्लीज़ प्रेस कर लीजिएगा।
नेक्स्ट डीआईवाई के लिए मैं चाय के ये तीन कुल्हड़ ले रही हूँ। कुल्हड़ के ऊपर की साइड मैंने एक होल बना लिया है। उसके बाद इन तीनों कुल्हड़ों को मैंने पहले एक बार वाइट कलर से पेंट किया और उसके बाद मैंने रेड और येलो कलर का यूज़ करके तीनों को पेंट कर लिया। और फिर स्काई ब्लू कलर का यूज़ करके मैंने कुल्हड़ में थोड़ी बहुत सिंपल सी डिज़ाइन बना ली है। इसके बाद मैंने मोल्डेड क्ले का यूज़ करके कुछ बर्ड और फ्लावर बना लिए हैं। तो कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि जब डीआईवाई करने में भी पैसे खर्च होते हैं तो क्यों ना हम मार्केट से ही चीज़ें ख़रीद लें। तो भाई मेरा उन लोगों से बस इतना ही कहना है कि जब हम किसी चीज़ का reuse या रिसाइकिल कर सकते हैं तो क्यों ना हम करें, क्योंकि हम पहले ही अपनी इस प्यारी सी दुनिया को बहुत ज़्यादा गंदा कर चुके हैं। और हाँ, डीआईवाई करने में ख़र्च तो आता है बट उतना ज़्यादा नहीं आता है जितनी महँगी चीज़ें हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं। जैसे मार्केट से हम दो या तीन सौ की जो चीज़ें ख़रीद के लाते हैं उन्हें हम उन्हें हम डीआईवाई करके बीस या पच्चीस रुपये में बना सकते हैं, क्योंकि जब हम एक बार पेंट लाते हैं तो उसका हम यूज़ उसका यूज़ हम कई बार करते हैं और एक बार जो क्ले लाते हैं उससे भी हम कई सारी चीज़ें बनाते हैं।
तो अगर आप लोगों को मेरी ये बात अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप लोग भी जब भी आपको टाइम मिले तो आप लोग भी चीज़ों को reuse और रिसाइकिल ज़रूर करें। मेरे पास ये चाय के कुल्हड़ लगभग तीन महीने से पड़े हुए थे, बट मुझे इनके साथ डीआईवाई करने का मौका ही नहीं मिल रहा था। मैं सोचती थी आज करूँगी, कल करूँगी, पर आज मैंने इनको ठिकाने लगा ही दिया। तो देखो बातों ही बातों में मैंने काफ़ी सारा काम कर लिया। अभी हमारे ये कुल्हड़ के वॉल हैंगिंग लगभग रेडी हो चुके हैं। इस वीडियो में मैंने चार डीआईवाई किए हैं और चारों डीआईवाई में मैंने घर पर बेकार पड़े सामान का ही यूज़ किया है। तो अगर आपके घर में भी इस तरह का वेस्ट मटेरियल पड़ा है, आप भी ये डीआईवाई ट्राई कीजिए और इस प्यारी सी सुंदर सी दुनिया को और ज़्यादा गंदा होने से बचा लीजिए। तो ये रहा हमारा कुल्हड़ वाल हैंगिंग का फाइनल लुक। आपको ये सारी वीडियोस कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.